दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। ये बताओ कि आ, सबसे ज़्यादा टेंशन आपको फील्ड पर कब लगी है? मतलब बॉलिंग अगेंस्ट समवन या कोई प्रेशर सिचुएशन में कोई ऐसे बैट्समैन थे जिन्होंने आपको टेंशन दे दी थी एज अ बॉलर?
आ, मैं कभी इतना सोचता नहीं बैट्समैन के बारे में, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि कोई भी बैट्समैन हो, चाहे आपने उसने आपको पास में डोमिनेट किया हो, अगर आप वो चीज़ सोचोगे तो आप ऑलरेडी बैकफुट पे जा चुके होते हो।
हम्म।
आज नया दिन है, आज क्या होने वाला है मेरे लिए वो मैटर करता है, पिछला गया।
ओके।
अगर मैंने उनको छः बार भी आउट कर रखा है, लेकिन आज का दिन टोटली अलग है, आज भी मेरे को उनको आउट करना है।
ओके, पर कभी आप किसी बैट्समैन का चेहरा देखकर डर जाते हो या कुछ ऐसा लगता है कि शिट इनसे?
नहीं, I think I don't I don't think so, क्योंकि uh, मैंने सबको बॉलिंग करा है और कभी कुछ ऐसा आया नहीं।
हम्म। पहले लगता था कभी?
uh, पहले मतलब स्टार्टिंग में ऑब्वियसली एक होता है, जब आप फर्स्ट टाइम इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आते हो तो थोड़ा माइंड में होता है, अरे यार आपने गेल का नाम सुना हुआ है, आपने एबी सर का नाम सुना हुआ है, आपने विराट भैया, रोहित भैया, इनका नाम सुना हुआ है, इनके अगेंस्ट आपको बॉल डालनी है, तो वो थोड़ा सा रहता था।
गेल ड्रेसिंग रूम में कैसे होता था?
Very chill, very chill,
उनकी Vibe स्प्रेड होती थी ड्रेसिंग रूम में।
या is a very chill out. उनके लिए कोई न्यू कमर और कोई पंद्रह साल से खेल रहा है is same.
मुझे याद है सरफराज खान के साथ फोटोज डालते थे तब।
या या तो मतलब ऐसा कुछ है नहीं, मतलब they are is very chill. मैं कभी भी मतलब आ, आ, मेरा उनके साथ ऐसा है कि मैं उनको वीडियो कॉल भी कर देता हूँ, मैं उनको मैसेज भी डाल देता हूँ, और हम मिलते हैं तो भी सो मच फन।
क्या बात होती उनसे?
नॉर्मली लाइक क्या चल रहा है, मस्ती वाले, like we always talk about our journey जो मैं उनके साथ खेला हूँ आठ साल छः साल, उसके बारे में भी टॉक सम टाइम कि यार उस टाइम मैं ऐसे ऐसे रहते थे और अब चेंज हो गया है। मतलब वो ऐसा कि मतलब उनको सोचना नहीं पड़ता बोलने से पहले।
उनमें भी इंटेंसिटी है जैसे आप में है, छिपी हुई।
आई थिंक मैंने कभी उनके साथ बैठ इतनी बातें नहीं हुई हैं, लेकिन is a good person to sit and talk.
सबसे ज़्यादा इंटेंस कौन है?
सबसे ज़्यादा इंटेंस तो आई थिंक ऑन फील्ड तो आई थिंक विराट भैया रहते हैं ऑन फील्ड लाइक, क्योंकि ही every ball the same energy, मतलब it's very difficult.
ओके, लोग उनके बारे में क्या नहीं जानते? इतने साल आप खेले हो उनके साथ, वो ड्रेसिंग रूम में कैसे होता है?
नॉर्मल है लाइक नहीं, it's very chill out.
इंटेंस होते हैं पर? okay,
Like वो जो वही है ना कि जो फील्ड पे दिखता है is opposite, is very calm person. Like अब उनके एंड उनको काफ़ी नॉलेज भी, आप किसी बारे में बात भी कर सकते हो किसी चीज़ जो मतलब है, ऐसा नहीं है कि मतलब आप बिल्कुल ही out of the exam league चले जाओ।
किसी भी चीज़ के बारे में
जो जनरल बातें होती हैं आप उनके बारे में बात कर सकते हो, उनसे एडवाइस ले सकते हो।
डांटते हैं कभी किसी को?
डांटते हुए नहीं देखा, बट एक सबका एक अपना अपना वे होता है समझाने का।
Okay.
वो मस्ती में समझा सकते हैं, कई बार थोड़ा सा गुस्सा तो आई थिंक मैंने स- कभी समझाते हुए देखा नहीं है, क्योंकि एक नॉर्मली कोई आपको गुस्से में समझाता है तो आपको वैसे भी समझ में नहीं आता।
एक कैप्टन कब रूट जाता है, मतलब कोई रूट कब जाता है?
<clears throat> कई बार हो जाता है कि जब अकॉर्डिंग द फील्ड आप बॉल नहीं डालते, थोड़ा सा एक हो जाता है, क्यों नहीं किया, गेम प्लान था, अरे ये करने का, तो इट्स फाइन, वो हर एक से होता है, we are also human being, वो चीज़ होती है।
क्या क्यों नहीं किया, ये गेम प्लान था? um, जिस तरह से मैंने जॉस बटलर के बारे में पूछा आपको, अ, virat kohli का वो 2016 सीजन जो था, आप उसी टीम में थे, उनके साथ क्या हो रहा था कि उन्होंने इतने रन्स बनाए?
या या आई थिंक वो हर साल ही बनाते हैं, लेकिन एक होता है ना कि वो अलग ही था, मतलब बहुत ही रेयर चांसेस आएंगे किसी बैट्समैन ने ऐसे कर दिया हो। आप हिस्ट्री उठा के देख लिया ipl की, वो मतलब एक अलग ही था, मतलब देख के मज़ा आ रहा था, मतलब बता नहीं सकते यार किस मूड में थे, क्या थे।
हम्म।
बैटिंग वो जैसी वैसे कर रहे तो वो अब भी कर रहे हैं, कोई चेंज नहीं हुआ है। लेकिन वो एक होता है ना कि मतलब अलग ही, मतलब
कभी भगवान आपके थ्रू खेलने लगता है।
हाँ, वो एक भाई ये बैटिंग करने गए, ये तो बॉलर तो गया आज,
हम्म, इसी को पर्पल पैच कहते हैं शायद, जहाँ कोई
या क्योंकि आप देखोगे ऐसा सीजन नहीं आया है। वो बनाते हैं 600 रन, 700 रन, पर वो एक अलग ही सीजन था, मतलब 4 सेंचुरीज, 965 समथिंग रन।
हम्म, वो ग्रीन जर्सी का स्टिल सबको याद है, जहाँ चिल्ला रहे हैं गुजरात लायंस के अगेंस्ट, if I am not mistaken.
या <laughs> या मतलब 15 ओवर में 100 बना दिए यार।
Hmm, जस्ट अनएक्सप्लेन्ड पर्पल पैच, पता नहीं क्यों पर हो गया ये, ऐसे ही होता है पर्पल पैच cricket में।
या हाँ, कोई सोचता नहीं है यार।
ओके, कभी
कई बार आपको बहुत अच्छे, आप 30-35 रन में बैटिंग कर रहे हो, आप लग रहा है आज तो कमाल बैटिंग हो रही है, आप आउट हो जाते हो।
हाँ हाँ, हम्म, बिकॉज लक का भी एक फैक्टर होता है, अब मानते हो?
थोड़ा बहुत तो लक चाहिए देखो।
दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे, और डेफिनेटली TRS clips हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए।